मित्रों, इसके पूर्व वाले वीडियो में हम लोगों ने correlation by rank difference method पढ़ा था। आज हम लोग correlation by product moment method, गुणनफल आघूर्ण विधि द्वारा सहसंबंध निकालने की चर्चा करेंगे। इसको आर से रिप्रेजेंट किया जाता है, ये equal to capital X capital Y. जैसा कि आप लोग जानते हैं, सहसंबंध कोरिलेशन किसके बीच में निकाला जाता है? दो चरों के बीच में, दो वेरिएबल के बीच में। ठीक है, तो एक वेरिएबल मान लेते हैं स्मॉल एक्स है, स्मॉल वाई। जैसे मान लीजिए कोई टेस्ट हुआ है फिजिक्स में और मैथ्स में, एक बच्चे ने टेस्ट दिया है, दस बच्चों ने, तो अब उनके मार्क में क्या कोरिलेशन है, क्या सहसंबंध है, उसको हमें जांच करना है। तो इसके लिए कैपिटल एक्स इक्वल टू होता है एक्स माइनस मीन। इस ग्रुप का, एक्स वाले ग्रुप का ही मीन लेंगे आप। कैपिटल वाई के लिए क्या करेंगे, वाई माइनस मीन। ये मीन किसका होगा, वाई ग्रुप का ही मीन होगा। फिर से सुन लीजिए, कैपिटल एक्स के लिए स्मॉल एक्स मतलब एक जो वेरिएबल है उसी के ग्रुप का मीन, कैपिटल वाई के लिए वाई उसी के ग्रुप का। चलिए प्रॉब्लम देखते हैं कैसा होता है प्रॉब्लम इसका। मान लीजिए प्रॉब्लम दिया हुआ है, ये देखिए स्मॉल एक्स स्मॉल वाई। देखिए इसमें मार्क ये है twenty nine, thirty four, thirty six, twenty eight, twenty seven, twenty six, thirty one, thirty three, thirty five, thirty one. Y group twenty eight, thirty seven, twenty eight, thirty, twenty six, twenty seven, twenty five, twenty six, thirty three. अब देखिए सबसे पहला काम क्या करना है, दो ग्रुप है आपका एक्स और वाई, तो एक्स ग्रुप का मीन निकालना है, तो एक्स ग्रुप का टोटल क्या आ गया थ्री वन जीरो, तीन सौ दस, है ना। अब इसका मीन निकालना है, मीन का फार्मूला क्या होता है, sigma X upon N. Sigma X की वैल्यू क्या है, three one zero upon ten. ये देख रहे हैं, इससे क्या आ गई, इस ग्रुप का मीन आ गया थर्टी वन। ऐसे इस ग्रुप के लिए, वाई ग्रुप के लिए देखिए इसका टोटल कितना आ गया two eighty, two eighty by ten कितना आ गया ट्वेंटी एट। इस ग्रुप का मीन कितना हो गया ट्वेंटी एट। अब हमारा काम क्या होगा, कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई कैलकुलेट करना। कैपिटल एक्स के लिए देखिए क्या करना है, इसी में से प्रत्येक ईच स्कोर से माइनस थर्टी वन करते चले जाना। देखिए twenty nine minus thirty one क्या आ गया minus two, thirty four minus thirty one क्या आ गया three, thirty six minus five, thirty six minus thirty one. ये देख रहे हैं ना, ईच स्कोर जितना भी स्कोर ये है इसमें से माइनस थर्टी वन करते चले जाइए, ये आपका कैपिटल एक्स आता चले जाएगा। देखिए इसका भी देख लेते हैं, thirty one minus thirty three minus thirty one क्या आ गया टू।
कैपिटल एक्स कैपिटल वाई निकालना बहुत ही ईजी है, फिर से सुन लीजिए क्या करना है, इसका इस ग्रुप का एक्स ग्रुप का मीन निकालना है और वाई ग्रुप का मीन निकालना है। ईच स्कोर से मीन को सब्सट्रैक्ट करना है, प्रत्येक स्कोर से मीन को सब्सट्रैक्ट घटा देना है। वही चीज़ इसमें देखिए, इसमें से कर दिए twenty eight minus twenty eight zero, ये क्या हो गया थर्टी सेवन, ये नाइन आ गया, जीरो आ गया। तो इससे क्या हो गया, इससे आपका कैपिटल एक्स निकल गया, इससे क्या होगा कैपिटल वाई निकल गया। अब क्या है, कैपिटल एक्स स्क्वायर और कैपिटल वाई स्क्वायर निकालना है। ये एक्चुअल में कैपिटल एक्स ही है, इसको स्मॉल मत समझिए। ये क्या है आपका कैपिटल एक्स स्क्वायर ही है और ये क्या है कैपिटल वाई स्क्वायर ही है, ठीक है। ये जो एक्स आया है इसी का स्क्वायर कर लीजिए। क्या होता है, नेगेटिव को पॉजिटिव में कन्वर्ट करना होता है, आप जानते हो। <clears throat> पॉजिटिव का स्क्वायर भी पॉजिटिव होता है, नेगेटिव का। तो इसके लिए देखो ये टू का माइनस टू का four nine twenty five three nine five twenty five zero zero zero. ऐसे वाई का देखिए, ये जीरो का square zero nine eighty one. अब क्या करना है आपको, यहाँ पे देखिए R equal to sigma X Y upon root over sigma X square into sigma Y square. Sigma X square में मतलब क्या हो गया, सम ऑफ एक्स स्क्वायर। तो ये देखिए ये जो आ गया वन जीरो एट क्या है, ये आपका आ गया सिग्मा एक्स स्क्वायर। वही चीज़ इसका स्क्वायर, ये क्या आ गया sigma Y square one ninety two. ऐसे एक्स वाई निकाल लीजिए आप, इसका सम कर लीजिए, तो ये क्या आ गया ट्वेंटी। अब आपको करना क्या है, इसी फार्मूले में रख देना है sigma X Y upon sigma X square sigma Y square root over. अब देखिए इसकी वैल्यू कितनी आई है ट्वेंटी, देखिए यहाँ पे चला गया है ना। सिग्मा एक्स स्क्वायर की वैल्यू देखिए यहाँ चली गई, सिग्मा वाई स्क्वायर देखिए यहाँ चला गया। इसको सॉल्व कर लिया अपन, कितना आ गया वन पॉइंट थ्री एट। ये चूंकि फाइव से ज़्यादा है इसलिए इसको क्या कर दिया पॉइंट वन फोर। आंसर क्या आ गया पॉइंट वन फोर। फिर से सुन लीजिए, करना कुछ नहीं है। अगर प्रोडक्ट मोमेंट से आपको निकालने के लिए क्वेश्चन दिया है तो आपको देखिए दो ग्रुप दिया हुआ है, एक एक्स एक वाई, दोनों ग्रुप का खाली मीन निकालना है। मीन का सिंपल फार्मूला होता है सिग्मा एक्स अपान एन। इस ग्रुप का कितना है three one zero upon ten कर दिया, इतना आ गया। वाई का कितना है two eight zero sum sigma X है ना अपान टेन ट्वेंटी एट। अब क्या करना है, कैपिटल एक्स निकालना है, कैपिटल वाई। कैपिटल एक्स के लिए क्या करना है, ईच स्कोर जो स्मॉल एक्स का है उसमें से मीन माइनस थर्टी वन करते चले जाना है, ये क्या आएगा कैपिटल एक्स की वैल्यू आ जाएगी। वैसे ही कैपिटल वाई के लिए क्या करना है, वाई के ईच स्कोर से, प्रत्येक स्कोर से इसका जो मीन आया माइनस ट्वेंटी एट सब्ट्रैक्ट कर देना है, कैपिटल वाई आ जाएगा। कैपिटल एक्स का स्क्वायर करके एक्स स्क्वायर ले लीजिए, कैपिटल वाई का स्क्वायर करके वाई स्क्वायर ले लीजिए। X into Y, capital X into Y, ये भी कैपिटल एक्स कैपिटल वाई ही है, यहाँ पे इंटू कर लीजिए आप, फिर इसका सम ले लीजिए, फिर इस फार्मूले में रख लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। आशा है समझ गए होंगे। अगले पीरियड में, अगले वीडियो में हम लोग Z score, chi square, T value, ANOVA इत्यादि के विषय में चर्चा करेंगे। आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे जिस, जिस दिन भी वीडियो मेरा जाए आप लोगों लोगों तक पहुंच जाए। Thank you.